यह अंकल का है इनका नाम है तो चलिए हम लोग इन से बात करते हैं और जानते हैं कैट्रॉन की बारे में तो अंकल आप बताइए हम लोगों को कि यह जो आप लोगों का मॉडल है सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह एक बार चार्ज होने पर 80-110 km के अवरेज में चलती है जैसा कि आप लोग जान सकते दोस्तों यह एक बार चार्ज होने पर 80-110 km तक जा सकता है यह बहुत बढ़ी बात है पुल स्पीड में 80-90 km और लोग स्पीड में 110 के असपास यह चलेगी और सबसे बड़ी बात है कि इसका जो टायर्ज है यह 12 इंचिस का टायर है इसका बैटरी रिफिन बैटरी में है यह की पूरे इंडिया में यह किसी और कंपनी नहीं देताए ग्री फैर बहुत से बहुत सारे मॉवार्ब से ओऊं सारे डिसनी आते है लेकिन यही एक क्या कंपनी है जो इंची चार्जिंग नेंज देताए अर्या आप नहीं होती है काफी देर तक इसकी शार्ज तिकती है और जैसा कि आप लोग इसका बॉड़ी और फीचर देखने में कोई भी आप लोगों को यह नहीं बोलेगा के एक एलेक्सिक इस्कूटी है बिल्कुल नॉर्मल इस्कूटी जैसे तिक्रण वाली इस्कूटी होती है कि अनुद वागिपशा। यह इसका इंडियों जगन का आप लोगों को कि भीक आशने को जैसे कि हम वेडिक ली तरीकर इसे एले डास बो GC by और इसके यहां पेशी अप लोग now तो यह बहुत बहुत बात है दोस्तो कि एक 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 स्कूटर है और इसकी स्पूटर तक जा रही है और आप लोगों को कहीं पर भी प्रॉब्लम ना हो इस वए से कंपनी में यहां पर बैटरी इंडिकेटर दे रखा है जिससे आप लोगों को पता चलिए आगा कि गाली में कितने परसंट बैटरी है और यहां पर आप लोग देख सकते हो इंडिकेटर का सुझ दिखा रहा है और यहां आपका हैडलाइट का ओन ओफ दिखा रहा है जैसे यहां पर देख सकते हो और यहां पर देख सकते हो होन है दोनों साइड होन है इसके बहुत लॉड़ है बहुत अच्छा है और इसका एक नया फिचर में आप लोगो दिखाना चाहोगा जो मैंने अभी तक ài के आप का च्छाड जगता नहीं हो बल्के कि आपक यहीं ऑन ऐसी से से ओं जाएगा आर और प्लोग्ड वी ओज्याएगा उटाало की मुन व शीबूरा की रिमोट से आप तुरा जाइड़िव से ही आप पूरा और गारी को आपरेट कर सकते हैं और यह यह बीस्की यह ओन ह सबसे बड़ा यहां पर प्लस पॉइंट यह है कि इसका डिक्जी में लाइट भी आगिया है कि अगर आप अंदेरे में डिक्जी में कोई समान रख रहे हो तो आपको ढूंडने में जादा प्रॉब्लम नहीं होगा यहां लाइट है आप अराम से अपना समान रख सकते हो और इसका डिक्जी इतना वहां इसका डिक्जी है कि इसमें आप फूल साइज के हैलमेट बिल्कुल अराम से रख सकते हो और यह आपको यूजर मेनुवल भूग भी मिल जाता है गाली के साथ और टूल बॉक्स भी आपको कंपनी दे रही है जो कि बहुत अच्छी बात है और जैसा कि आप लोगों को एक चार्जर करने के लिए यह चार्जर दिया जारहा है यह 48 वोल्ट का चार्जर दोस्तों जैसा कि आप लोगों देख सकते हो यह 60 वोल्ट और 32 एंपर का चार्जर है जिसका आउटपूट रेटिंग है 5 एंपर से चार्ज होता है यह दो 7 था फार्ज होता है यह दो बहुत अच्छी बात है इस्से चार्ज बहुत ही फास्ट होता है जहां तक का हम लोगों का अभी तक का अनॉलीज रहा है in deros रा Tell me आप चार्ज करने में आप बहुत बबादा प्लिस पॉइन पहें तो दस किलोमेट ट्रैवल कर रहे हो तो बहुत बढ़ी बात है और दोस्तों यहां पे आप लोगों के एक देखने मिल जाता है अगर आप गाली कुछ दिन के लिए घर पर छोड़ के जा रहे हो तो आप एमसी भी आफ कर दो आपका चार्ट ड्रॉप नहीं होगा और गाली में कोई सौर्ट सर्कृट भी नहीं होगा आईये अईयू गंगल से कुछ और भी जान लेते हैं इस गाली के बारे में जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि इसका मॉडल है GT90R यह एक मॉडल हो गया और आप लोग यहां एक देख सकते एक और मॉडल है GT90VX ठीक है इस मॉडल में क्या-क्या यह मॉडल आर और VX बहुत सेम ही है बहुत का बहुत सेम है लेकिन इसमें एक चक्के की यह इसमें जैसे 12 इंच का चक्का है और वह उसका भी बैटरी भी सेम है 32 इंपैर का बैटरी है लेकिन वह उसका चक्का का साइज का और रिमोट का वह भी रिमोट से चलता है लेकिन वह भी बिक्की वखरा है वह रिमोट से नहीं ऊत्या होता है इसके जो बैटरी वो रिमुवल है रिमुवल बैटरी है अच्छा मैंने जहां तक सुना है कि इसमें डबल बैटरी भी आप लगा करके आप चला सकते हैं तो अगर मतलब दोस्तों आप जैसा के जान सकते हो डबल बैटरी होने का मतलब मिनिमम माईलेश को अराम से आप कर लि नाइटी वाइटी आप दो बैटरी लगाते हैं इसमें तो सीधा वह 180 किलोमेटर आपका वह रही जो दोस्तों आप लोग समाई दे हो एक बल्ड फुल चार्ज करने के बाद अगर आप इस बैटरी को डबल बैटरी के साथ परशेस करते हो तो 180 किलोमेटर तक आप बले सब्सक्राइब कर दोस्तों यह था हमारा आज का टॉपिक और आपको यह शोरूंग का हम लोग एधर दिखा दे रहे हैं आप लोग प्लीज यहां विजिट करो और आयू बंगल के पास से आ कि कैटरॉन की कोई भी बाइक आपको परशेस कर सकते हैं आप लोगों को अधर दिखा दे रहे हैं बोर्ट उपर में देख लीजिए और एक बार आयू बंगल भी आप लोगों को अधर बदा देंगे आप लोग यहां से आके गाली पर्शेस कर सकते हो चाहो तो अम लोगा वीडियो भी अंकल को दिखा सकते हो कि अम लोग यह 25 पहाड़पूर रोड गार्डन रिच मत्या बुरूज यह पहले जो यह पीशन सिनिमा हुआ करता था वह उसी मौल पे यह उसी कॉंप्लेक्स में यह मौल है और यह गार्डन रिच में है पाहाड़पूर मत्या बुरूज में तो दोस्तों आप लोग यहां आ सकते हो प्रड़ीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और आगे भी मैं आप लोगों के लिए केटरान को और भी अगर इंफरमिशन चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट में मैंसेज करना इंफॉरमिशन लेकर आप लोगों को हर कमेंट का जव